चलिए हम एक प्रोग्राम रन करते हैं, आज हम बात करेंगे इंपुट फंक्शन की, यह एक ऐसा फंक्शन है जो यूजर से इंपुट लेने में यूज होता है तो चलिए अब हम एक प्रोग्राम रन करते हैं, तो पहला वैरियबल है n is equal to input चलिए अब हम double quote के अंदर एक message type करते हैं, enter your name चलिए अब हम अपना दूसरा वैरियबल लेते हैं, f is equal to input double quote के अंदर enter your father's name चलिए अब हम अपना तीसरा वैरियबल लेते हैं, m, m is equal to input double quote के अंदर enter your mother's name चलिए अब हम अपने वैरियबल की value को print करने के लिए print function का use करते हैं, तो सबसे पहले print double quote के अंदर your name is plus n जो value n के अंदर store होगी वो print होके आ जाएगी, print your father's name is plus f print your mother's name is plus n चलिए अब हम इसको run करते हैं, तो अब हमारी console screen पे एक message या रहा है enter your name निति जन फिर हमारी screen पे एक और message आ रहा है, enter your father's name संदीप जन चलिए अब हम इसको run करते हैं, तो हमारी screen पे आ रहा है, या निति जन, या फादर's name is संदीप जन and your mother's name is चाया जन, तो चलिए अब हम एक प्रोग्राम बनाते हैं, जिसमें हम यूजर से दो नमबर लेंगे, और उनको add करके जो value आएगी, उसे तीसरे variable में store करके print करेंगे, चलिए मैं अपना पहला variable लेती हूँ, a is equal to import, चलिए अब हम डबल कोट में एक message टा enter the first number, चलिए अब मैं अपना दूसरा variable लेती हूँ, b is equal to import, डबल कोट में enter, second number, चलिए अब मैं अपना third variable लेती हूँ, c is equal to a plus b and finally print c, चलिए अब हम इसको run करते हैं, तो हमारी console screen पे हमें एक message दिखाई दे रहा है, enter the first number, तो हम अपना पहला number टाइप करते हैं, 23, और अब हमारी पास एक और message आ रहा है, enter the second number, तो चलिए हम टाइप करते हैं, 5 और इसको enter करते हैं, तो हमारी screen पे जो दो numbers हमने लिखे थे, वो 8 नहीं हुए हैं, वो पास पास आगा हैं, ऐसा इसलिए हुआ, क्योंकि python में input function by default, सिर्फ string input ही लेता है, तो हमको यहाँ पर type of value बतानी होगी, तो हम यहाँ पर integer type of value चाहते हैं, तो अब मैं type करती हूँ, a is equal to input से पहले int, और int integer के लिए उसकी जाता है, b is equal to input से पहले int, I hope इस बार ही अच्छे से चले, तो चलिए अब हम इसको run करते हैं, तो अब हमारी comfortable screen पे message आ रहा है, enter the first number, तो मैं अब इस बार लूँगी 10, अब हमारा next आ रहा है, enter the second number, तो हम मैं लूँगी 20, चलिए अब हम इसको enter करते हैं, तो अब हमारी screen पर 30 answer आ रहा है, चलिए अब हम एक और function यूज़ करते हैं, email और चलिए एक program टाइप करते हैं, तो सबसे पहले हम एक variable लेंगे, result is equal to email, अब हम bracket में लिखते हैं, import और एक message टाइप करते हैं, enter and expression, चलिए अब हम second line में लिखते हैं, print, result, चलिए अब हम इसको run करते हैं, तो हमारी console screen पे एक message आ रहा है, enter and expression, तो हम लेते हैं, 10 divided by 2 plus 5 multiplied by 3 minus 4, चलिए अब हम इसको enter करते हैं, और हमारी console screen पे output आ रहा है 16, 16,